फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल sabkesab पर। आज के इस photoshop के tutorial में हम लोग सीखेंगे किसी ढाबे, रेस्टोरेंट या होटल का फ्लायर कैसे बनाते हैं। ये प्रमोशन फ्लायर बनाने का क्या-क्या प्रोसेस होता है इस वीडियो में कंप्लीट बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए और समझिए इसका पूरा प्रोसेस। आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर डिज़ाइन करने से पहले हम लोगों को उन सभी कंटेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी जो इस फ्लायर में यूज़ करेंगे। तो आप एक फोल्डर में उन सभी कंटेंट को पहले से डाउनलोड करके रख लीजिए, उसके बाद आप डिज़ाइनिंग शुरू करेंगे। जैसा कि हमने यहाँ पर रखा हुआ है, आप देख सकते हैं ये सभी कंटेंट है। इन इमेजेस को यूज़ करना है इस फ्लायर में और यहाँ पर उसका पूरा कंटेंट है। अगर आप किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हैं तो आपको जो कंटेंट मिलेगा वो ऐसे ही मिलेगा। तो इसे मैं मिनिमाइज़ कर रहा हूं और उसके बाद हम लोग एक न्यू फाइल ओपन करते हैं। यहाँ पर इसके विड्थ को रखना है 600 और हाइट को रखेंगे 900। यहाँ पर रिजोल्यूशन आपको रखना होगा 300 और कलर रखना होगा सी एम वाई के, अगर उस फ्लायर की प्रिंटिंग होने वाली है तब। अगर वह प्रिंटिंग नहीं होगी, ऑनलाइन डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो उसके लिए आप आर जी बी रखेंगे और रिजोल्यूशन 72। तो इसका कॉन्सेप्ट आप अच्छे से याद रखेंगे। तो फिलहाल मैं आर जी बी ही रखता हूं और उसके बाद यहां से ओके कर लेते हैं। अब उसके बाद हम लोगों को आना है पेन टूल पर। पेन टूल पर आने के बाद आप यहाँ नॉर्मली एक डिज़ाइन तैयार करें इस तरह से, और इसमें हम लोग कलर यूज़ करेंगे येलो इस तरह से। कंट्रोल एंटर कंट्रोल डी हर बार आप कर लिया करेंगे, नहीं तो आपका जो शेप है दूसरे शेप में मर्ज हो जाएगा। और ध्यान रखें कि ये जितनी भी डिज़ाइनिंग हम लोग करेंगे वो शेप में ही करेंगे। अब वापस आप आ जाएं बैकग्राउंड लेयर पर और यहाँ से आपको यूज़ करना है रेक्टेंगल टूल और एक नॉर्मल रेक्टेंगल हम लोग इस तरह से बनाएंगे और इसकी कॉपी करेंगे 3। अब उसके बाद इन तीनों को सिलेक्ट करके आप कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म करेंगे और इस तरह से रोटेट करेंगे। यहाँ लेकर जाना है हमें, ऐसे थोड़ा सा छोटा करना है ताकि तीनों दिखाई दे अच्छे से इस तरह से। और यहाँ से आप यस कर लीजिए। इन तीनों को चाहें तो आप मर्ज भी कर सकते हैं, तो कंट्रोल ई से मैं मर्ज कर देता हूँ और इसका कलर वही यूज़ करना है जो ऊपर वाले का कलर है। और उसके बाद डायरेक्ट सिलेक्शन टूल पर आने के बाद इसे थोड़ा सा मैं बाहर करूंगा ऐसे पकड़कर, ताकि इसके बराबर हो जाए, और इसे मिलाना है इसके बराबर ऐसे। थोड़ा सा मैं इस तरफ पतला कर रहा हूं तीनों को, ये इस तरह से कर लेने के बाद आपको आना है यहाँ से पॉलीगोनल लासो टूल पर, और पॉलीगोनल लासो टूल पर आने के बाद यहाँ क्लिक करेंगे, क्योंकि इन सभी की मास्किंग होना ज़रूरी है। तो जो ओवरलैप कर रहा है यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह से और हम लोग मास्किंग कर देंगे बाहर बाहर इस तरह से। कंट्रोल शिफ्ट आई प्रेस करें और इसी लेयर पर रहते हुए हम लोग लेयर मास्क कर देंगे। अब क्या हुआ, बाहर वाला ये हट गया, सिर्फ अंदर अंदर रह गया। अब आपको कंट्रोल इंटर कंट्रोल डी करके बाहर निकल जाना है। अब उसके बाद टॉप लेयर पर आ जाएं, इस पर डबल क्लिक करें और यहाँ से ड्रॉप शेडो यूज़ करें। ड्रॉप शेडो यूज़ करने के बाद यहाँ ब्लैक कलर रखना है। डिस्टेंस थोड़ा सा मैं बढ़ाऊंगा, बहुत ज़्यादा नहीं, तीन चार, यहाँ पर थ्री हमने बढ़ाया। साइज़ भी थोड़ा सा हमें बढ़ाना होगा, लगभग सिक्स सेवन के आसपास मैं सिक्स रखता हूँ और इसके साइज़ को टू से ज़्यादा नहीं रखूँगा और यहाँ से ओके कर लेंगे। अब कंट्रोल इंटर कंट्रोल डी करके देख सकते हैं ये तीनों अलग-अलग सेपरेट हो चुका है। अब उसके बाद बैकग्राउंड लेयर पर आ जाइए और यहाँ से एक ब्लैक कलर हमें यूज़ करना है इसके नीचे। तो पेन टूल पर रहते हुए यहाँ क्लिक करेंगे। चूँकि इन दोनों लेयर के मैं नीचे हूँ इसीलिए ऊपर ऊपर इसके ओवरलैप करके मैं क्लिक कर रहा हूँ ताकि इसके अंदर ऑटोमेटिकली चला जाए और इसमें लाकर मिला देंगे। यहाँ से ब्लैक कलर आपको यूज़ करना है, प्रॉपरली ब्लैक कलर हमने यूज़ कर लिया। कंट्रोल इंटर कंट्रोल डी। अब देखिए बाय डिफ़ॉल्ट इसके नीचे था तो आसानी से इसके नीचे ही रह गया है। अब इस लेयर के ऊपर एक रेक्टेंगल टूल से एक रेक्टेंगल और बनाना है इस तरह से, जिसमें एड्रेस वगैरह और वेबसाइट नेम, ईमेल आईडी जो भी चीज़ें हैं वो इसके ऊपर रखना होगा। तो इस पर डबल क्लिक कीजिए और इसमें भी यही येलो कलर फिल कर लीजिए इस तरह से। कंट्रोल इंटर कंट्रोल डी आपको हर बार करना होगा ताकि ये अटैच ना हो सके। अब हम लोग इस येलो लेयर पर रहते हुए एक स्क्वायर बनाएंगे, लेकिन राउंडेड बनाएंगे। आप यहाँ राउंडेड रेक्टेंगल टूल पर रहते हुए यहाँ आप रखेंगे लगभग बारह पिक्सल के आसपास राउंडेड, और यहाँ क्लिक करके एक स्क्वायर हमें बनाना है जिसमें ये फूड का जो कंटेंट है इसके अंदर लेकर आएंगे। और फिलहाल इसका कलर मैं कोई भी रखता हूँ, जैसे हमने वाइट रखा, और इसको रोटेट कर लेते हैं कंट्रोल टी से। इस तरह से रोटेट करना है एग्जैक्टली शिफ्ट प्रेस करके, ताकि ये 45 डिग्री पर रोटेट हो सके। और उसके बाद आप यहाँ से यस कर लीजिए और यहाँ पर आने के बाद इस तरह से थोड़ा सा मैं इसे बड़ा करता हूँ और इसकी कॉपी करना है हमें, एक कॉपी और करेंगे। अब इन तीनों को सिलेक्ट करके मैं कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म करता हूँ और इसे थोड़ा बड़ा करता हूँ ऐसे, ताकि इसके ऊपर ओवरलैप कर सके ऑलमोस्ट इतना, और इसे थोड़ा सा अंदर और लेकर जाएंगे ऐसे। अब उसके बाद इसके ऊपर हम लोगों को स्ट्रोक यूज़ करना है, तो डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप आ जाएं स्ट्रोक पर। स्ट्रोक पर रहते हुए इसका कलर यही येलो रखना है, तो इस पर क्लिक करके आप येलो सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको रखना है इनसाइड और इसके साइज़ को बढ़ा देंगे। साइज़ लगभग हम लोग सेवन एट के आसपास रखने हैं, मैं सेवन रख रहा हूँ, और यहाँ से ओके कर लीजिए।
अब यही स्ट्रोक कॉपी करके इन सभी के ऊपर से पेस्ट कर देना है। ऑल्ट प्रेस करके मैं स्ट्रोक पर क्लिक करके ड्रैग कर रहा हूँ ऊपर, इससे कॉपी होकर ऑटोमेटिकली पेस्ट हो जाएगा। ये देखिए इस पर पेस्ट हो गया। इसी तरह से अब इसकी कॉपी करके इस पर ले जाकर पेस्ट करेंगे ऐसे। कंट्रोल वन यानी 100% पर आकर देख सकते हैं ये आपका इस तरह से बन गया है। अब इन सभी पर इमेजेस लाकर पेस्ट करना है यानी मास्किंग करनी है। लेकिन उससे पहले आपको एक काम और करना है कि ये जो बाहर का हिस्सा दिख रहा है इसको हटाना ज़रूरी है। उसके लिए आप इस लेयर पर रहते हुए यहाँ से पॉलीगोनल लासो टूल पर आ जाएं और यहाँ से अंदर अंदर सिलेक्शन करना है आपको, बाहर बिल्कुल नहीं, यानी कि ये जो बाहर दिख रहा है इसका सिलेक्शन नहीं, अंदर का सिलेक्शन करके इस लेयर पर रहते हुए लेयर मास्क यूज़ करेंगे। ये बाहर का देखिए हट गया है। अब कंट्रोल एंटर, कंट्रोल डी। अब इन सभी पर हमें इमेजेस लाकर मास्किंग करनी है। तो एक एक इमेज मास्किंग करते हैं। इसके ऊपर हमें लाना है इमेज और ये कंट्रोल ऑल्ट जी से मास्किंग होता है, आपको मालूम है। कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म करेंगे इमेज को इस तरह से छोटा करके यहाँ पर ऐसे एडजस्ट करेंगे। ये देखिए फिट हो गया। अब इस लेयर पर आ जाएंगे और यहाँ पर एक इमेज को लेकर आएंगे। यहाँ पर इस आइसक्रीम को मैं रखता हूँ। मास्किंग करने के लिए शॉर्टकट याद नहीं रहे तो लेयर पर राइट क्लिक करें और यहाँ से क्रिएट क्लिपिंग मास्क कर दें और इस इमेज को भी कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म करेंगे और इसे छोटा कर लेंगे इस तरह से। ऑल्ट एंड शिफ्ट प्रेस करके करेंगे तो चारों तरफ से ये छोटा होगा, आप जान सकते हैं। और उसके बाद इसे एडजस्ट कर लीजिए प्रॉपरली। अब टॉप लेयर पर आने के बाद इस पर भी एक इमेज लाना है, तो यहाँ से इस इमेज को मैं लाता हूँ, इसको ड्रैग करके लाकर ऐसे छोड़ देंगे और इसे भी हम लोग मास्किंग कर लेते हैं। यहाँ से राइट क्लिक करेंगे और क्रिएट क्लिपिंग मास्क और इसे भी ट्रांसफॉर्म करके हम लोग एडजस्ट कर लेंगे ऐसे। अब हम लोगों को यहाँ पर एक इमेज लाना है, उसके लिए हम लोगों को चलना होगा नीचे और बैकग्राउंड लेयर पर रहते हुए इस इमेज को ओपन करना है। तो यहाँ से मैं इस इमेज को लेकर आता हूँ, ये हमने डाउनलोड किया था, यस। इसे थोड़ा सा बड़ा रखना है और यहाँ पर एक चीज़ आपको करना है, वो इम्पोर्टेंट चीज़ है। इम्पोर्टेंट ये है कि आप इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में ही रखेंगे और यहाँ से फिल्टर में जाकर ब्लर करेंगे और यहाँ से गॉसियन ब्लर सेलेक्ट करके लगभग 5-6 पिक्सल ब्लर करेंगे और यहाँ से आप ओके कर लेंगे। स्मार्ट ऑब्जेक्ट रखने से फ़ायदा ये हुआ कि हमें एक स्मार्ट फिल्टर मिल गया है। अब हम लोगों को इस स्मार्ट फिल्टर को सेलेक्ट करके इसको एडजस्ट कर लेते हैं। एडजस्ट करने के लिए आप जाइए ब्रश टूल पर, ब्लैक कलर को ऊपर रखेंगे, यहाँ से फ्लो को थोड़ा कम कर लीजिए, हार्डनेस को आप 4 5 8 पिक्सल के आसपास रख सकते हैं और इसको थोड़ा जूम करके इसे हटा लीजिए।
ये देखिए इस तरह से। अब फ्लो को और मैं कम करूँगा लगभग 12-13 परसेंट और इसे इस तरह से पेंट कर लेंगे। इससे क्या हुआ, इस साइड वाला हिस्सा हमारा क्लियर हो गया और इधर ब्लर हो गया है ऐसे। अब हमें सिर्फ इस पर कंटेंट लाना है, तो कंटेंट एक एक करके लेकर आते हैं। उसके लिए टॉप लेयर पर आना ज़रूरी है। आप यहाँ से एक नॉर्मल ब्लैंक लेयर ले लीजिए और उसके बाद हमने जो यहाँ पर सेव कर रखा है इसको ओपन करते हैं। ये देखिए फ्रेश एंड डिलीशियस, इसको सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल सी से और photoshop पर आने के बाद टाइप टूल सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप पेस्ट कर लीजिए और इसका कलर वाइट रखेंगे। ध्यान रखें यहाँ पर हम लोगों को रोबोटो ब्लैक यूज़ करना है, इसमें जो हमने फॉन्ट यूज़ किया है रोबोटो ब्लैक। और अब इसके साइज़ को बड़ी करेंगे। मैं कंट्रोल वन से 100% पर रहता हूँ, इससे आपको टेक्स्ट अच्छे से दिखाई देगा। ये दोनों का साइज़ इक्वल नहीं रखना है, ऊपर वाले के साइज़ को थोड़ा छोटा रखना है। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, ये देखिए 50.29 है, इसको आप कम करके यूज़ करेंगे 48, 47 के आसपास। मैं 48 यूज़ करता हूँ और यहाँ से आप यस कर लीजिए। और इसका कलर थोड़ा चेंज करेंगे, इसका कलर हम लोग यूज़ करेंगे कुछ इस तरह का, ऐसा कलर यूज़ करेंगे। इससे क्या होगा, ये फूड से थोड़ा मैच करेगा। और चाहे तो एक रूलर से गाइड यहाँ पर यूज़ कर लें ताकि आप इसके बराबर ही सभी कंटेंट को रखेंगे। लेफ्ट अलाइनमेंट होना ज़रूरी है, ऐसा ना हो कि सभी कंटेंट अलग-अलग हो जाए। अब इसके ऊपर हमें लोगो लाना है उस कंपनी का, तो वो भी हमने निकाल रखा है। यहाँ से इसको लेकर आता हूँ photoshop पर, कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म करेंगे और इसे छोटा रखेंगे, बहुत ही छोटा, और इसको इसके जस्ट ऊपर यूज़ करेंगे। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि इस लोगो का कलर जो है इसमें येलो है, वाइट है और ये रेड कुछ है, तो इसीलिए हमने इसमें येलोइश कलर ज़्यादा रखा है। एक काम और कर सकते हैं, इन दोनों के बीच में जो स्पेसिंग है इसको थोड़ा आप कम कर लीजिए तो बेहतर रहेगा। यहाँ पर मैं 52 रखता हूँ, दैट्स गुड, अब ठीक है ये। अब उसके बाद यहाँ पर कुछ कंटेंट लिखना होगा, तो आप टाइप टूल पर जाएं और लॉरेम इप्सम का कंटेंट हम लोगों को यहाँ पर लिखना है कुछ। यहाँ पर कलर वाइट रखेंगे और टाइप में जाकर यहाँ पेस्ट लॉरेम इप्सम करेंगे। अब बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर टेक्स्ट आ जाएगा। अब इस टेक्स्ट को एडजस्ट करना है, आसानी से कर सकते हैं। कम टेक्स्ट चाहिए तो आप यहाँ से सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं कुछ टेक्स्ट को।
इसमें हमें बोल्ड नहीं रखना है तो यहाँ से मैं मीडियम रखूँगा और उसके बाद इसके लाइन हेड को मैं थोड़ा सा बढ़ाऊंगा। ये 16.84 है, मैं इसे थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, ऑलमोस्ट 21 22 के आसपास, ये ठीक है। अब उसके बाद हम लोगों को दूसरा कंटेंट लाना है, वो कंटेंट है यहाँ पर fresh taste at great price. इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पर आने के बाद मैं पेस्ट करूँगा, कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया और इसका जो कलर है वो हम लोग रखेंगे कुछ अलग। यहाँ से आप येलो कलर सेलेक्ट कीजिए और इसका फॉन्ट भी अलग चेंज करेंगे हम लोग और यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे स्क्रिप्ट एम्प्टी बोल्ड और इसके साइज़ को यहाँ से बढ़ाकर यूज़ करेंगे ऑलमोस्ट 20 पिक्सल्स। इसे एडजस्ट कीजिए इस तरह से और यहाँ अच्छा दिखाने के लिए एक लाइन हम लोगों को यूज़ करना चाहिए। शिफ्ट प्रेस करके सीधी लाइन इस गाइड तक लाकर छोड़ दीजिए और इसका कलर भी आप येलो ही यूज़ करेंगे। इस पर डबल क्लिक कीजिए, यस। इसे चाहें तो थोड़ा सा नीचे कर सकते हैं। सबसे पहले इसको आप कंट्रोल जी से ग्रुप कर लीजिए और इसे थोड़ा नीचे करके इसे, इसके साइज़ को थोड़ा और भी बड़ा चाहे तो कर सकते हैं आप, इस तरह से अच्छा दिखाने के लिए। अब उसके बाद यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर हमें देना है तो वो भी कंटेंट मैं लेकर आता हूँ। इसका कलर वाइट रखेंगे हम लोग और इसका जो फॉन्ट है वो नॉर्मल रोबोटो ही यूज़ करेंगे, यस। और चाहें तो आप इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा कर सकते हैं क्योंकि ऑब्वियसली बिजनेस यहीं से आता है तो इसके साइज़ को बड़ा रखना ज़रूरी है। और इसको इसके बीच में सेंटर ही अलाइन रखेंगे तो यहाँ से आप ऐसे करके सिलेक्शन कीजिए यहाँ तक और उसके बाद आप मूव टूल पर रहते हुए सेंटर अलाइन कर लीजिए ऐसे। अब हमें सिर्फ इसके ऊपर एड्रेस वगैरह लाना है और एक क्यूआर कोड भी देना ज़रूरी है ताकि अगर पेमेंट कोई इस तरह से करना चाहे तो क्यूआर कोड से पेमेंट कर सकता है। तो हमने क्यूआर कोड भी यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है, उसे लेकर आता हूँ और इसे छोटा करके ऐसे यहाँ पर एडजस्ट करना है। आप चाहें तो इसके नीचे वाइट कलर भी दे सकते हैं। एक रेक्टेंगल टूल से आप स्क्वायर बना लीजिए ऐसे वाइट कलर का और इसको आप नीचे कर लीजिए इसके साथ और इन दोनों को अलाइन कर लीजिए। इस पर कंट्रोल प्रेस करके ऊपर वाले लेयर पर जाएंगे, मूव टूल से आप इसको अलाइन कर लीजिए। अब आप इन दोनों लेयर को सेलेक्ट करके ग्रुप कर लीजिए और इसको रीनेम कर सकते हैं, क्यूआर हमने कर दिया। कभी आप किसी बड़े प्रोजेक्ट पे काम करें तो ग्रुप करके ज़रूर रखा करें, इससे आपको आगे चेंजेस करने में आसानी होगी।
अब इसको हमें अलाइन करना है तो सबसे पहले इसका सिलेक्शन करूँगा ऐसे। ये देखिए ऊपर से नीचे तक का सिलेक्शन हमने येलो कलर का कर दिया। अब मूव टूल पर जाएंगे, क्यू आर कोड वाले लेयर पर रहेंगे और इसको इस तरह से अलाइन करेंगे सेंटर। कंट्रोल डी से डी सेलेक्ट करेंगे और इसे हम लोग इस गाइड के साथ लाकर मिला देंगे इस तरह से ऐसे। अब उसके बाद यहाँ पर हमें लिखना है उस रेस्टोरेंट का नाम वगैरह और यहाँ एड्रेस। तो उससे पहले एक लाइन चाहें तो आप यहाँ पर बना सकते हैं, इसके बराबर लाइन बनाना है आपको तो जस्ट आप क्लिक कीजिए शिफ्ट प्रेस करके और इसके बराबर एक लाइन बना लीजिए। ब्लैक कलर का होना चाहिए इस तरह से। अब उसके बाद आप यहाँ पर रेस्टोरेंट का नाम लिख लीजिए। अब हमें सिर्फ यहाँ पर नेम लिखना है तो मैं पेस्ट कर दिया और इसको ब्लैक कलर में ही रखूँगा। कंट्रोल वन से 100% पर देख सकते हैं आप अपने टेक्स्ट को। अब इसको अलाइन करना है अच्छे से तो इसे आप नीचे लाइए। कोई ज़रूरी नहीं कि आप इस लाइन के साथ ही अलाइन रखेंगे, आप इसको चाहें तो थोड़ा नीचे भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जितना गैप है उतना ही गैप इसके बीच में होना चाहिए तो अच्छा लगेगा देखने में। ये देखिए परफेक्ट है। अब उसके बाद इसके नीचे ईमेल एड्रेस वगैरह लाकर पेस्ट कर सकते हैं। अब उसके बाद इन सभी के साइज़ में थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना है क्योंकि ये साइज़ काफ़ी बड़ी है, इसमें थोड़ा सा हमें छोटा करना होगा। 18 पिक्सल आप रखेंगे, 18 पिक्सल से ज़्यादा रखना ठीक नहीं है। हालांकि रेस्टोरेंट का नाम है ये तो ठीक है, लेकिन उसके नीचे वाले जितने भी फॉन्ट्स हैं उसके साइज़ को आप छोटा कर लीजिए। 18 पिक्सल जैसे नीचे वाले को कर दिया, एड्रेस को भी आप 18 ही रखेंगे और यहाँ पर जो नेम है इसको आप वैसे ही रहने दीजिए। अब इन तीनों लेयर को सेलेक्ट करके कंट्रोल जी से ग्रुप कर लीजिए और इसको आप अलाइन करेंगे इस वाइट वाले के साथ, यानी क्यू आर कोड में आप इस पर क्लिक कीजिए और इसके साथ आप सेंटर अलाइन कर लीजिए मूव टूल पर रहते हुए ऐसे। ये देखिए एडजस्ट हो गया। अब कंट्रोल डी से डी सेलेक्ट कर लीजिए, कंट्रोल वन पर आप 100% पर आ जाइए, कंट्रोल एच से इस गाइड को हमने हटा लिया। अब सेव करने का तरीका पहले बताता हूँ। फाइल में जाएंगे, सेव एज पर क्लिक करेंगे। यहाँ डेस्कटॉप पर सेव करके दिखाता हूँ। जैसे हमने banner बनाया, banner सैंपल लिखता हूँ और यहाँ पीएसडी फॉर्मेट होना चाहिए एक। यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे, फिर से फाइल में जाएंगे, सेव एज में जाएंगे और यहाँ पर एक बार जेपीईजी आप सेव करेंगे। अगर आप प्रिंटिंग के लिए कर रहे हैं तब भी जेपीईजी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन यहाँ पर क्वालिटी 12 होना यानी मैक्सिमम होना ज़रूरी है। आप यहाँ से ओके कीजिए। अब आप देख सकते हैं ये फाइनल banner तैयार हो गया है। तो अगर आप चाहते हैं photoshop में इसी तरह से डिज़ाइनिंग सीखना तो आप मेरा ऑनलाइन प्रीमियम क्लास ज़रूर ज्वाइन कीजिए। मुझसे कांटेक्ट करने के लिए मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहें तो मुझे कॉल कर सकते हैं। यहाँ पर भी देखिए मैंने अपना ही नंबर दिया है, आप अभी चाहें तो कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। और किसी तरह का कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, उसका सॉल्यूशन ज़रूर लेकर आऊँगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.